दोस्तो आज हम बात करने वाले 20 महतपूर सवालों के बारे में जो अच्छा 10 समाजिक विज्ञान के लिए बहुत important बीडियो है वीडियो को पूरा अंतक जरूर देखना समाजिक विज्ञान के बहुत बिकल्पी प्रस्न के 20 महतपूर प्रस्न जो हर साल बोट एक्जाम में पूछे जाते हैं यह हर साल के रिपिटेट कोचन है जो बोट एक्जाम 2024 में 100% पूछे जाएंगे 20 नमबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा इस वीडियो के बाहर आपको कोई भी कोचन बोट एक्जाम में नहीं आएंगे ऐसा वीडियो कही नहीं मिलेगा बस इतना परलो बोट परिछा में जरूर आएगा यह वीडियो समाजी विज्ञान का बहुत इंपाउटेंट वीडियो है मेरी पूरी गरांटी के साथ 20 नमबर दिला कर रहूंगा यहाँ आप देख सकते हैं कि 20 वेरी वेरी इंपाउटेंट कोचन जो हर साल के रिपीटेड कोचन है जो इस साल बोट इक्जाम दोजा 24 में जरूर पूछे जाएंगे वीडियो को पूरा अंतक जरूर देखना वीडियो बहुत इंपाउटेंट होने वाली है चलिए वीडि होई थी आपको बताना है आपके आप्षन है ए फरवरी 2022 बी जनवरी 1918 सिस सितंबर 1920 अव डी मार्च 1919 इसवी में आपका ए नमर आप्षन से जगा फरवरी 1922 इसवी में हुआ था नेश्ट कोचन दुसरा नमर कोचन दिया है कि भारत में सविदान कब लागू हुआ था जो वेरी वेरी इंपार्टेन कोचन है जो हड़ साल बोड इकजाम में पूछे जाते हैं यदि आपको इन सवालों के जवाब जानते हों तो कमेंट करके उसका जवाब जरूर बताएं और वीडियो को पूरा अंतक अवस्य से देखें आपके आप्षन है ए चोबी जनवरी 1901 क्याओन B 26 जनवरी 1950 C 21 जनवरी 2018 और D 24 जनवरी 1947 तो आपका B नमबर आप्षन सही हो जाएगा 26 जनवरी 1950 में भारत में सब विदान लागू हुआ था नेश्ट कोचन तीसा नमबर कोचन दिया है कि सविना अवग्या अंदोलन कब चलाए गया आपके आप्षन है A 1920, B 1927, C 19 1935 तो आपसी नमबर आप्षन सही हो जाएगा 1930 स्विना अवग्या अंदोलन कब चलाए गया था तो 1930 इस भी में चलाए गया था नेश्ट कोचन चोथा नमबर कोचन दिया है यदि आपको 95% लाना है तो हमारे चैनल से जुड़े रहें इस चैनल पर आपको सभी सब्जेक् बिजिट जरूर करें 4 नमबर कोचन दिया है कि रॉल्ट एक्ट का कौन सा नाम सही है आपको बताना है आपके ओपसन है काला कानून बी बीना अपील बीना दलील का कानून C उप्रियुक्त दोनों और D इन में से कोई नहीं तो आपका C नंबर आप्षन सही हो जाएगा उप्रियुक्त दोनों नेश्ट कोचन पांचवन नंबर कोचन दिया जो बेरी बेरी इंपर्टेन कोचन है प्रतम विश्वयुद का शुरुवात और अंत है आपको बताना इसमें से आपके आप्षन है A 1914-1918 B 1920-2021 तक C 1916-1944 D 1920-1936 आपका ए नंबर आप्षन सही हो जाएगा 1914-1918 तक प्रतम विश्वयुद 1914 को प्रारम हुआ था और 1918 को समाप्थ हुआ था छेवा नंबर कोचन दिया है जो मोस्ट इंपॉर्टेन कोचन है सविना अवग्या का अर्थ है आपको बताना है यह 200 कोचन आपको 2014 लगाता है 2023 तक पुछे गए हैं इसलिए आप वीडियो के यहन तक बने रहें रोजाना ऐसे इस अभी सब्जेट के वीडियो को पाने के लिए आप हमाई चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकोन को वाल पर कर लिजिए आपके आप्शन है आपका यह नमर आप्शन सहुझाएगा वी नमरता पुर्वक्सरकार की आग्या की आप अहेलना करना एस्ट कोचन सातवा नमबर कोचन दिया है कि गीरमीटिय मजदूरों को किन अस्थानों पर ले जाया जाता था आपके आप्शन है A. फिजी, B. गुयान, C. वेस्टन, D. जो D. उपर्युक्त में से सभी तो आपका D. नमर आप्शन सहुझाएगा उपर्युक्त में से सभी नेश्ट कोचन आठवा नमर कुचन दिया है कि हरिजन महातमा गांधी ने किने कहा था आपको बताना है आपके आप्शन है A. अचुदों को, B. देवताओं को, C. भक्तों को, D. साधुओं को तो आपका इनमर आप्शन सहुझाएगा अचुदों को गांधी जी ने हरिजन किसको कहा था, छुदों को कहा था नेश्ट कोचन नमर कोचन दिया है कि दूसरा मोल मेज समेलन कब हुआ था आपको बताना है आपके आप्शन है A. दिसंबर 1931 में B. जनवरी 1931 में C. फरवरी 1930 औ D. अक्टूबर 1933 में तो आपका A. नमर आप्शन सही हो जाएगा दिसंबर 1931 में नेश्ट कोचन गांधी इर्विन समझावता कब हुआ था आपके आप्शन है A. 1931 B. 1932 C. 1933 D. 1934 तो आपका A. नमर आप्शन सही हो जाएगा 1931 में गांधी इर्वीन समझावता कब हुआ था तो 1931 में हुआ था इस्ट कोचन ने 11 नमर कोचन दिया है जो बेरी बेरी इंपोर्टेन कोचन है जो बोर्ड एक्जाम में जरूर पूछे जाते हैं याद वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक सस्क्राइब या जरूर करें अपनि दोस्तों के पास ग्या नमर कोचन दिया कि करो या मरो कनारा किसका था आपको बताना जो बेरी बेरी इंपोर्टेन कोचन है आपके आपसन है सुबा चंद बोस बी महातमा गांधी सी भागत सिंग और डिचन से करा जाद तो आपका बी नमर आपसन सही हो जाएगा मह महातमा गांधी ने कहा था नेश्ट कोचन बारह नमर कोचन दिया है कि वन्दे भारत गीत किसके द्वारा लिखा गया था बेरी बेरी इंपोर्टेन्ट कोचन है जिसके जवाब आपको भी पताऊंगे यदि आपको पता होंगे तो कमेंट करके ज़रूर बताईएगा आप मातरम गीत लिखा था नेश्ट कोचन तेरे नमर कोचन दिया है असायोग अंदोलन का मुख्य कारण किया था आपको बताना जो बेरी बेरी इंपोर्टेन्ट कोचन है आपके आप्शन है ए रोलेक्ट एक्ट बी खिलाफ़त अंदोलन सी प्रथम विश्वियूद डी दिर् असायोग अंदोलन का मुख्य कारण यही था नेश्ट कोचन चौदर नमर कोचन दिया जो वेरी वेरी इंपोर्टेन्ट कोचन है भारत आने पर गांधी जी ने अपना सबसे पहला सत्यागरा अंदोलन कौन सा किया था आपको बताना है आपके आप्शन है बारदोली सत्या गरां किया था गांधी जी ने नेश्ट कोचन 15 नमर कोचन दिया कि महातमा गांधी दच्छीड अपिरका से वापस कब आये थे आपके आप्शन है A 1914 B 1915 C 1918 D 1919 तो आपका B नमर आप्शन से हो जाएगा 1915 इस्वी में महातमा गांधी दच्छीड अपिरका से वापस लोटे थे नेश्ट कोचन 16 नमर कोचन दिया कि 13 अप्षन 1919 की घटना से सम्बंदी थे आपके आप्शन A Simon Commission का भारत आगमन भी सत्यागरा अंदोलन की शुरुआत सी असायोग अंदोलन की शुरुआत और D जलिया वाला बाग हत्याकांड तो आपका D नमर आप्षन से हो जाएगा जलिया वाला बाग हत्याकांड 13 प्रल्शन 1919 इस्वी को हुआ था नेश्ट कोचन 17 नमर कोचन दिया है कि पूना किन दो नेताओं के भीच हुआ था जो वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोचन है आपके अप्षन A नेरु सुबा चंद बोश B गांधी जी सरदार पटेल C गांधी और नेरु और D गांधी जी और अमबेटकर तो आपके D नमर आप्षन से हो जाएगा गांधी जी और अमबेटर केश्ट कोचन और ठाय नमर कोचन दिया है कि भारत के लिए डीमोनियन इस्टेटस का एलान किसके द्वारा किया गया आपके आप्षन A लाड लिटन द्वारा B लाड इरविन द्वारा C लाड करजन द्वारा D लाड रीपन द्वारा तो आपका B नमर आप्षन से हो जाएगा लाड इरविन द्वारा हुआ था नेश्ट कोचन 19 नमर कोचन दिया कि सभिना अवग्या अंदोलन की सुरुआत की से महत्पुर घटना के साथ की गई थी आपके आपसन है ए रॉयल लेक्ट की घोसरा भी नमक कानून तोड़कर सी साइमन कमिशन के आगमन से टी जलिया वलबा घत्याकान तो आपका बी नमर आपसन से हो जाएगा नमक कानून तोड़कर नेश्ट कोचन बीस नमर कोचन दिया है जो वेरी वेरी इंपार्टेन कोचन हम बीस को आप जोटू कोचन लेकर आये थे जो हर साल के रिपीटेट कोचन है जो इस साल बोड़ी के अंदोजार 24 में 100% पूचन पूछे जाएंगे मेरी पूरी गरांटी के साथ आपने ये 1907-1908-1920 तो आप इस कोचन का एंस्वर कमेंट में बताएंगे कौन सा अप्शन सही हो जाएगा हम कमेंट में राइट एंस्वर बता देंगे मिलते एंगनेस्ट वीडियो में